नमस्ते, मैं हूँ स्मिता सिंह और आप देख रहे हैं कार्यक्रम Baatein Kheti Ki, एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम बात करते हैं फसलों पर। और आज बात करेंगे एक ऐसी फसल की या कहें एक ऐसे फल की जिसकी खुशबू और स्वाद दोनों ही लाजवाब हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे अमरूद की बागवानी के बारे में और इसके सवालों के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
आपका के लिए भी धन्यवाद।
तो चलिए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की और जानते हैं कैसे की जाती है अमरूद की बागवानी। सर, सबसे पहले अगर बात करें इसकी बागवानी की तो सबसे पहले बात आती है मिट्टी और जलवायु की, कैसी होनी चाहिए जलवायु?
देखिए, अभी आपने कहा स्वाद और खुशबू की बात कही, तो स्वाद और खुशबू के साथ साथ इसमें विटामिन सी भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। अब आता है बागवानी की बात, तो इसके लिए सभी प्रकार की भूमि उत्तम होती है, लेकिन बलुई दोमट मिट्टी जो है वो सर्वोत्तम होती है।
जी। जी।
हल्की क्षारीय मृदा में भी हम अमरूद की खेती कर सकते हैं, लेकिन इसमें उकटा रोग लगने का डर रहता है क्षारीय भूमि में।
जी।
तो ऐसी दशा में हम उकटा रोग के लिए ही स्वीकृत जो प्रजाति है उसी का प्रयोग करें क्षारीय भूमि में, और दूसरी प्रजातियों का प्रयोग ना करें, तो क्षारीय भूमि में भी हम अमरूद की खेती कर सकते हैं।
और मौसम कौन सा मौसम सही रहता है, जलवायु किस तरीके की होनी चाहिए?
देखिए, इसके लिए जो है वो समशीतोष्ण जलवायु जो है सबसे उत्तम मानी जाती है,
समशीतोष्ण जलवायु में अगर आप इसकी खेती करेंगे तो ज़्यादा उत्तम होती है।
ज़्यादा उत्तम।
सर, रोपाई का क्या तरीका है, रोपाई किस तरीके से की जाती है इसकी पौध की?
देखिए, रोपाई करने के लिए जो है सबसे पहले मई के महीने में जो है गड्ढे खोदने का कार्यक्रम प्रारंभ किया जाता है।
जी।
तो गड्ढा खोदने के लिए ये आवश्यक है कि पहले हम ये जानें कि पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी क्या है।
जी।
तो लाइन से लाइन की दूरी छः फीट और पौधे से पौधे की दूरी छः फीट का निशान लगा करके और फिर आधा मीटर लंबाई, यानी 50 सेंटीमीटर कह लीजिए चाहे आधा मीटर कह लीजिए, 50 सेंटीमीटर लंबा, 50 सेंटीमीटर चौड़ा और 50 सेंटीमीटर गहरा गड्ढा जो है हम खोद लेते हैं, उसकी मिट्टी निकाल करके बाहर कर देते हैं।
जी। जी। गड्ढा होना चाहिए। जी।
तो इस तरीके से उस गड्ढे में जो है सूर्य का प्रकाश निरंतर पंद्रह दिन तक लगाएँ, ताकि उसमें जो कीट के लार्वा या प्यूपा हैं वो नष्ट हो जाएं और रोग जनित जो जीवाणु हैं वो भी वहाँ उसमें नष्ट हो जाएं।
हम्म।
अब जब ये गड्ढा हमारा जो है पंद्रह दिन खुले पड़ा रहता है तो उसके बाद हम गड्ढे में जो है गोबर की खाद, गोबर की खाद जो है उसका हम प्रयोग करते हैं और वो 20 से 25 किलोग्राम गोबर की खाद और 250 ग्राम जो है सुपर फास्फेट गड्ढे में डालते हैं, मिट्टी में अच्छी तरीके से मिला करके और उसको गड्ढा को भर देते हैं।
जी। जी।
गड्ढे को भरने के बाद इसकी सिंचाई करना भी आवश्यक है।
जी।
सिंचाई करने से क्या होता है कि मिट्टी बैठ जाती है, क्योंकि हमने गड्ढा जमीन के बराबर से भरा, पानी भरने के बाद क्या होता है गड्ढा बैठ जाता है। इसलिए 15 सेंटीमीटर हमको जरा ऊंचाई में मिट्टी छोड़ देनी चाहिए और जब हम इसमें पानी लगाएंगे तो ये जमीन के समतल आ जाएगा।
जी।
अब ये हमारा गड्ढा जो है वो रोपाई करने के लिए तैयार हो गया। तो जो हमने नर्सरी से पौधा प्राप्त किया है
जी।
उसकी पिंडी को ला करके, तो आपने देखा होगा कि वो जो हम नर्सरी से पिंडी लाते हैं तो उसमें घास फूस से ऊपर से बांध देते हैं। उस घास फूस को, बंधी हुई घास फूस को आसानी से उसको हटा दें, अलग कर दें और धीरे से सहारे से उसकी मिट्टी ना फूटे, उसको वैसे ही जो है उतना गड्ढा खोद करके, पिंडी के आकार का गड्ढा खोद करके और उसमें जो है उसको रख देते हैं।
जी। रख देना चाहिए,
और रखने के बाद थोड़ा सा मिट्टी को दबा देते हैं, जिससे पौधा जो है वो अपनी जगह पर पूर्णतया स्थिर हो जाए।
स्थिर हो जाए।
अब उसमें जो है तुरंत सिंचाई भी कर दें, क्योंकि अगर हम सिंचाई नहीं करेंगे तो पौधे की जड़ें जो है ना वो उस मिट्टी में जाकर के पूर्णतया विकसित होने में उनको देर लगेगी।
जी। सर, प्रजातियों की अगर बात करें तो अमरूद की कौन-कौन सी प्रजातियां पाई जाती हैं और कौन सी प्रजाति इसकी ज़्यादा फायदेमंद होती है, पैदावार किसमें ज़्यादा अच्छी होती है?
देखिए, एक प्रजाति है इलाहाबादी सफेदा, 400 से 500 फल प्रति पौधा इस पर जो है लगता है और ये प्रजाति जो है खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होती है।
जी। जी।
दूसरी एक प्रजाति और है सरदार, नाम से भी चूंकि ये सरदार है और वैसे इसको इसको कहते हैं लखनऊ उनचास।
गुण भी सरदार है।
हाँ, इसके गुण भी सरदार के हैं। तो इसमें भी 400 से 500 फल प्रति पौधा लगता है और ये सरदार इसलिए कही जाती है कि इसमें बिल्ट रोग नहीं लगता है।
जी।
और जातियों में बिल्ट रोग लगने की संभावना होती है, लेकिन ये बिल्ट रोग से जो है प्रतिरोधी होती है और व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी इसको जो है बहुत अच्छा मानते हैं।
जी।
तीसरी एक बहुत ही सुंदर, देखने में बहुत सुंदर वैरायटी होती है, वो होती है एप्पल कलर अमरूद। ये कहते हैं ना इलाहाबाद से वो अमरूद लाए तो भाई वो तो बिल्कुल सेब की तरह है, तो ये एप्पल कलर बिल्कुल सेब की तरह होता है।
जी।
इसका रंग सिंदूरी होता है, थोड़ा सेब चिकना होता है, लेकिन ये जो है कुछ थोड़ा सा खुरखुरा होता है, मतलब एकदम चिकना नहीं होता है। लेकिन इसकी पैदावार जो है कम है, 200 से 285 फल जो है इसमें लगते हैं, लेकिन सुंदरता के कारण इसके पैसे हमको अच्छे मिल जाते हैं।
जी। मिल जाते हैं।
इलाहाबादी जो है सुरखा भी एक वैरायटी है, इसका भी रंग सिंदूरी होता है, ये भी खुरदरी होती है, गूदा इसका जो है पीला होता है, खाने में बहुत ही अच्छी होती है और इसमें जो है 200 से 400 फल तक इसमें लग, लग जाते हैं। एक सहारनपुर जिले में एक जगह है भेटा, से एक प्रजाति जो है वहां से निकाली गई तो उसका नाम भी रख दिया गया वेटा कोकोनट। ये वैरायटी बड़ी होती है, साइज में बड़ी होती है और इसका जो है ऊपर से जो रंग होता है इसका कुछ हल्का सा हरा होता है और खाने में खट्टी मीठी होती है। बच्चे इसको बड़े स्वाद से खाते हैं। तो इस तरीके से ये जातियां हैं, लेकिन इन जातियों में जो सबसे ज़्यादा अच्छी जात हमारी जो मानी गई है वो है हमारी इलाहाबादी सफ़ेदा। और वो इसलिए है कि क्षारीय मृदाओं में भी लगाने के बाद इसमें उकटा रोग नहीं होता है
और ये कहा जा सकता है कि स्वाद में भी यही सबसे ज़्यादा उत्तम होती है।
और स्वाद में भी ये सबसे ज़्यादा उत्तम होती है। और दूसरे नंबर पर व्यावसायिक दृष्टिकोण से तो नंबर एक पर सरदार है, लेकिन क्षारीय मृदाओं में अगर हल्की सी मृदा क्षारीय है और उसमें करते हैं तो नंबर एक पर इलाहाबादी सफेदा है और सामान्य जमीन में नंबर एक पर जो है वो सरदार है, जिसको लखनऊ उनचास के नाम से हम जानते हैं।
जी। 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 तो डॉक्टर साहब बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको बता रहे हैं अमरूद की बागवानी से जुड़ी, लेकिन फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और महत्वपूर्ण बातें जानेंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा विराम लेना होगा, रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए।
जब हम पहली उसमें वर्ष में रोपड़ाई करते हैं तो उस समय जो है पंद्रह किलोग्राम जो है वो गोबर की खाद, साठ ग्राम नाइट्रोजन, तीस ग्राम फास्फेट और साठ ग्राम पोटास की आवश्यकता पड़ती है।
जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं कार्यक्रम Baatein Kheti Ki और बात हो रही है अमरूद की बागवानी की। ब्रेक पर जाने से पहले आपको डॉक्टर साहब ने बताई अमरूद की कुछ प्रजातियां। चलिए जानते हैं कुछ और बातें। आ, सर आपने बात की थी अमरूद की प्रजातियों के बारे में।
जी।
अब बात आती है कि हमने पौध की रोपाई कर दी, उसके बाद पौध लगाने के बाद उर्वरकों का इस्तेमाल, खाद का इस्तेमाल किया जाता है खेत में।
देखिए, अमरूद के लिए गोबर की खाद, नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास, इन तीनों चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है।
जी।
हर वर्ष के हिसाब से मात्रा जो है बदलती चली जाती है। तो जब हम पहली उसमें वर्ष में रोपड़ाई करते हैं तो उस समय जो है पंद्रह किलोग्राम जो है वो गोबर की खाद, साठ ग्राम नाइट्रोजन, तीस ग्राम फास्फेट और साठ ग्राम पोटास की आवश्यकता पड़ती है।
जी।
और अमरूद में ये जो नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास और गोबर की खाद जो मात्रा बताई गई है, ये हमको दो बार में देनी है, क्योंकि इसकी फसल भी साल में दो बार ली जाती है।
जी। जी।
तो एक तो इसकी जो मात्रा बताई गई है उसकी आधी मात्रा जो है हम जून के महीने में दे देते हैं, और दूसरी जो है जो बची हुई मात्रा आधी मात्रा है वो हम अक्टूबर के महीने में हम इसको देते हैं। और जब भी हम उर्वरकों का प्रयोग और खाद का प्रयोग करेंगे तो थावले में डाल करके अच्छी तरीके से उसको मिट्टी में मिला देंगे और मिलाने के बाद फिर उसमें सिंचाई करेंगे।
जी।
अभी सिंचाई से पहले उर्वरक का जो है वो जरूरी है कि जो हमने पंद्रह और साठ, तीस, साठ की बात कही थी, अगले वर्ष में ये मात्रा जो है दूनी हो जाएगी।
जी।
यानी हम पंद्रह किलोग्राम जो गोबर की खाद कह रहे थे वो दूसरे वर्ष में हो जाएगी तीस, उसके बाद तीसरे वर्ष में हो जाएगी पैंतालीस, चौथे वर्ष में हो जाएगी साठ, पांचवें वर्ष में हो जाएगी पचहत्तर और छह वर्ष तक इसी तरीके से नब्बे।
जी। जी। जी।
मतलब मात्रा उसकी जैसे जैसे पौधा बढ़ता चला जाता है, जैसे बच्चा जो है पहले एक रोटी खाता, जब जवान हो जाता है चार छः आठ रोटी खाता चला जाता, तब उसको पूरा जो है आहार मिलता है।
जी।
तो इसी तरीके से अमरूद में भी जो है तो गोबर की, जिस तरीके से गोबर की खाद को हम मात्रा बढ़ाते चले जाते हैं, उसी तरीके से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास।
जी।
साठ ग्राम नाइट्रोजन है तो उसको हम 120, फिर 120, 180, फिर 240, इस तरीके से बढ़ाते चले जाते हैं।
जी।
जो पहली वर्ष में हमने जो मात्रा दी है उस मात्रा का में उतनी ही मात्रा हर वर्ष बढ़ाते हुए छह वर्ष तक देना अनिवार्य है।
अनिवार्य होता
यदि पौधे में हम ये देखते हैं कि कहीं पर कोई ज़्यादा बढ़ाव बढ़वार नहीं हुई है तो छः वर्ष से अधिक उम्र में भी हम इसको बढ़ाते चले जाते हैं और कब से हो सकता है कि सात और आठवीं वर्ष तक भी हमको ये मात्रा बढ़ाते हुए हमको उर्वरक और खाद देनी पड़े।
जी। जी। सर रोग और कीटों की बात करें तो कोई रोग भी लगते हैं इस पौधे में?
देखिए, कोई ऐसी फसल नहीं है जिसमें रोग और कीट नहीं लगते हैं। इसमें भी जो है रोग लगते हैं और कीट लगते हैं, और सबसे भयंकर रोग जो है इसमें जो है वो है उकटा रोग।
जी। जी।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि हल्की सी जो क्षारीय भूमि होती है उसमें उकटा रोग लगने की संभावना होती है।
जी।
इसलिए किसान को चाहिए कि वो अपनी मिट्टी की जांच कराए और जांच कराने के बाद देखे कि उसका अम्लानुपात क्या है, उसकी पीएच क्या है, और अगर उसकी पीएच सात से ऊपर है तो फिर इलाहाबादी सफ़ेदा ही लगाएं, कोई दूसरी फसल ना लगाएं, क्योंकि इलाहाबादी सफ़ेदा जो है वो उकटा रोग के लिए प्रतिरोधी है और उसमें रोग नहीं लगेगा।
जी। ना लगाएं। अच्छा।
और अन्य फसल अगर हम की प्रजातियां लगाते हैं तो उसमें रोग लगने का डर रहता है। तो ये जो उकटा रोग है इसको बहुत भयंकर रोग होने के कारण अगर किसी पौधे में ये उकटा रोग लग गया है तो पूरा जड़ से पौधे को उखाड़ करके, क्योंकि शुरू में ही जब पौधा एक या दो साल का होता है तभी ये उकटा रोग जो है भयंकर रूप से लगता है।
जी।
पौधे को उखाड़ें, या तो जमीन में उसको दबा दें अथवा उसे जला दें, क्योंकि ये जीवाणु वाला रोग होता है, इसलिए ये बड़ा इसकी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। और जो गड्ढा है, क्योंकि वो जगह खाली हो गई, उसे हमें पूरा करना है, तो उस गड्ढे में जो है तीन ग्राम थीरम जो है वो एक लीटर पानी में घोलें और उस गड्ढे की मिट्टी में अच्छी तरीके से डालें और डालने के बाद उस मिट्टी को जैसे ही जो है उसमें थोड़ी ओट आए उसको अच्छी तरीके से मिला दें, जिससे कि भविष्य में फिर जो है उसमें अगर पौधा लगाया जाता है तो उसमें उकटा रोग ना लगने पाए।
जी। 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 जी।
उसके बाद इसमें एक आता है फल गलन, फल सड़ने लगते हैं।
जी।
तो ये फल सड़न जो है इसके लिए सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि जो हमारे उर्वरक हैं, उर्वरकों का प्रयोग कम करके और उनकी जगह पर नाइट्रोजन और फास्फेट और पोटास के लिए हम अगर कार्बनिक खादों का प्रयोग करते हैं, जैविक खादों का प्रयोग करते हैं, तो ये फल गलन की बीमारी जो है नहीं लगेगी।
जी। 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 बहुत अच्छी अच्छी बातें डॉक्टर साहब आपको बता रहे हैं।
और
सर माफ़ी चाहेंगे आपसे, समय की थोड़ी कमी है और फिलहाल छोटे से विराम का भी वक्त हो चला है। कुछ और बातें आपसे जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, ब्रेक के बाद कुछ और महत्वपूर्ण बातें आपको बताएंगे, कहीं जाइएगा नहीं, एक छोटा सा ब्रेक।
सामान्य अगर हमारी भूमि है तो उसमें हम सरदार लखनऊ उनचास लगाएं, क्योंकि व्यावसायिक दृष्टिकोण से ये हमको बहुत फ़ायदा देती है और इसकी जो इसमें जो फल आते हैं वो भी फल की मात्रा अधिक होती है।
जी। जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका Baatein Kheti Ki में। आज हम बात कर रहे हैं अमरूद की बागवानी की और ब्रेक पर जाने से पहले हम चर्चा कर रहे थे कि अमरूद के पौधे में कौन-कौन से रोग लगते हैं, कौन-कौन से कीट लगते हैं, उसी के बारे में डॉक्टर साहब आपको बता रहे थे। सर आप रोगों के बारे में बता रहे थे, कौन-कौन से और रोग होते हैं?
हाँ देखिए, अभी मैंने फल गलन के बारे में बताया।
जी।
इसी तरीके से एक बीमारी है श्याम वर्ण और दूसरी बीमारी है टहनी मार।
जी।
ये तीनों बीमारियां जो हैं इनके लिए एक दवा है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड दशमलव तीन प्रतिशत का घोल बना करके और इसका छिड़काव दो या तीन बार करना चाहिए तो इन बीमारियों से हमको मुक्ति प्राप्त हो जाती अब आती है बात कीट की, कि कौन कौन से कीड़े लगते हैं।
जी। कीटों की।
तो एक तो बरसात के दिनों में फल मक्खी जो लगती है, ये बहुत ही खतरनाक कीट है।
जी।
और आपने देखा होगा कि बरसात में जब हम अमरूद तोड़ते हैं तो उसमें जो है ज़रूर कीड़ा ज़रूर पड़ जाता है।
जी।
तो इसके निवारण के लिए जो है वो मैलाथियान दो मिलीमीटर प्रति लीटर पानी में घोल करके और हम इसको छिड़काव करते हैं।
जी।
जो अच्छे किसान हैं, वो बरसात की फ़सल को नहीं लेते हैं और बरसात की फ़सल अगर वो नहीं लेते हैं तो जाड़ों में उपज हमको अधिक मिलती है।
अच्छी मिलती है।
उसके बाद दूसरा कीड़ा है फल छेदक, जो फल में घुस करके फल को छेदता है।
जी।
ये भी बरसात में ही बहुत ज़्यादा लगता है, जाड़ों में ये बहुत कम लगता है। इसके लिए जो है एंडोसल्फान एक दशमलव पाँच मिली लीटर प्रति लीटर पानी में घोल करके इसको हम छिड़कते हैं। एक कीड़ा और होता है कि जो छाल को, पहले छाल को खाता है और उसके बाद फिर वो तने में छेद करना शुरू कर देता है और भीतर बैठ करके आराम से जो है वो अपनी उसकी छाल खाता रहता है।
जी।
तो इसके लिए जो है ज़रूरी है कि हम भीतर छेद तक जो है ऐसा प्रबंध करें कि छेद तक दबा जाए। तो इसके लिए जो है हम 10 मिलीलीटर मेटासिड, जिसको मिथाइल पैराथियान भी कहते हैं, इसको लेकर के 10 लीटर पानी में घोल लें और घोल करके तने पर छिड़कें। और अगर हमको ये देखते हैं कि छेद होने लगे हैं तो फिर इस दवा की एक लीटर दवा को 10 लीटर मिट्टी के तेल में घोलें और मिट्टी के तेल में घोल करके और रुई में जो है उसको अच्छी तरीके से संतृप्त कर लें, रुई खूब भिगो लें और उन सुराखों में उस रुई को भीतर अंदर पहुँचा करके और जो मिट्टी है, चिकनी मिट्टी, उससे उसको बंद कर दें तो जो कीड़े होंगे उस वो सब कीड़े नष्ट हो जाएँगे।
जी। जी। सर अब बात आती है कि एक वृक्ष, एक पेड़ कितनी फसल या कहें कितनी फलत देता है?
देखिए, जाड़े के दिनों में सवा क्विंटल से लेकर के डेढ़ क्विंटल, एक दशमलव दो पाँच क्विंटल से लेकर के एक दशमलव पाँच ज़ीरो क्विंटल जो है हमारी एक पौधे से हमको उपज मिल जाती है।
जी। जी। जी।
या हम इस दूसरी तरह से ये कहें कि अगर हमसे कोई पूछे कि एक हेक्टेयर हमने बाग लगाया है, इसमें साहब हमारी उपज कितनी होगी, तो एक हेक्टर में जो हमने पौधे लगाए हैं उनकी संख्या 270 पौधे के आसपास होती है।
हेक्टेयर। जी। जी। जी।
तो इस तरीके से हमको जो है 350 से लेकर के 400 क्विंटल पर हेक्टर जो है हमको उपज मिल जाती है।
जी सर, एक वृक्ष से दो बार हम फल पा सकते हैं। मान लीजिए कि दो फल ले लिए आ, किसान ने, दो बार की फलत हो गई उसकी, उसके बाद वो उस वृक्ष का क्या करेगा, उस पेड़ का क्या इस्तेमाल है?
देखिए, वृक्ष में फल आने के बाद वृक्ष के उसकी देखभाल करते हैं, जड़ों पर जो है अच्छी तरीके से मिट्टी चढ़ाते हैं।
जी।
मिट्टी चढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें कि उसमें मैलाथियान डस्ट जो है वो आवश्यक है, मिट्टी में मिला करके ही चढ़ाएं, अन्यथा उसमें जो है कीटों के लार्वा और प्यूपा जो है वो आराम से बैठे हुए रहेंगे और जब समय आएगा तो वो जो है पेड़ की तने की छाल वाले कीड़े और ये कीड़े जो हैं हमारे वृक्ष को नुकसान पहुंचाएंगे।
जी।
तो एक तो ये है कि उसकी हम बरसात के दिनों में मिट्टी चढ़ाएं। दूसरे ये है कि समय समय पर हम जो है इसकी देखभाल करते रहें।
जी।
इसमें जो अगर मान लिया कोई कीड़ा या कुछ दिखाई देता है तो उसके लिए जो है रसायन समय समय पर प्रयोग करते रहें। दूसरे, बरसात की फसल में अगर हमने दो या तीन यूरिया के पानी छिड़काव कर दिए हैं तो हमको जाड़ों में जो है फसल की मात्रा बढ़ जाएगी, उपज बढ़ जाएगी।
जी। जी। और बरसाती फसल से ज़्यादा अच्छी जाड़ों की फसल ही मानी जाती है।
जाड़ों की फसल इसलिए अच्छी होती है कि बरसात में कीड़े बहुत लगते हैं। जो फल मक्की है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा अगर दस फल हम लेते हैं तो दस फल में कम से कम सात फल ऐसे होते हैं जिनमें कीड़े लगते होते हैं।
जी। जिसमें कीड़े होते हैं।
तो अच्छे किसान का यही है कि वो उधर बरसात की फसल ना लेकर के उसको साफ कर देते हैं और उस पर यूरिया का छिड़काव कर देते हैं। जाड़ों में जो है हमको उत्तम फसल और ज़्यादा फसल मिल जाती है।
सर, कोई किसान है जो पहली बार बागवानी करने जा रहा है अमरूद की, अमरूद पहली बार उसकी पौध लगाने जा रहा है, कुछ महत्वपूर्ण बातें जो उसे ध्यान में रखनी चाहिए कि उन चीज़ों से उसे बचना है ताकि उसे कोई हानि ना हो।
देखिए, सबसे पहले तो जब हम भूमि का चुनाव ही करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारी भूमि सामान्य है अथवा हल्की। हल्की क्षारीय है तो इलाहाबादी सफ़ेदा ही लगाएं, दूसरी कोई भी फसल ना लगाएं।
जी। जी।
सामान्य अगर हमारी भूमि है तो उसमें हम सरदार लखनऊ उनचास लगाएं, क्योंकि व्यावसायिक दृष्टिकोण से ये हमको बहुत फ़ायदा देती है और इसकी जो इसमें जो फल आते हैं वो भी फल की मात्रा अधिक होती है।
जी। जी।
दूसरे, बहुत आवश्यक है कि जब पहली साल वर्ष में जो हम पौधा लगा रहे हैं तो जो हम गोबर की खाद, नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटाश दे रहे हैं, उतनी मात्रा कम से कम छः साल तक बराबर जो है बढ़ाते रहना चाहिए।
जी।
पंद्रह अगर हमने हमने किलोग्राम गोबर की खाद है तो वो तीस ग्राम हो जानी चाहिए, तीसरी साल उसको पैंतालीस, फिर साठ, फिर पचहत्तर और नब्बे। इस तरीके से नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास की मात्रा को भी बढ़ाते रहना चाहिए।
जी।
और समय समय पर यह देख लेना चाहिए कि हमारा मौसम कैसा है।
जी।
यदि मौसम गर्म है तो दस दिन के अंतराल पर सिंचाई करें। यदि मौसम हमारा ठंडा है तो हम जो है पंद्रह और बीस दिन के अंतराल पर भी हम सिंचाई कर सकते हैं।
जी। चलिए, बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी ने बताई। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत काम आएंगी जब भी आप अमरूद की बागवानी का विचार करेंगे। सर, आप स्टूडियो में आए और हमारे किसान दोस्तों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
किसानों को महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए आपने मुझे यहाँ आमंत्रित किया, उसके लिए हम आपके महान आभारी हैं।
तो आज हमने बात की अमरूद की बागवानी की और डॉक्टर साहब ने आपको बताया कि बागवानी करते दौरान आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे उर्वरक, खाद, उन सब चीज़ों का इस्तेमाल करना है, कीटों से कैसे बचना है। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हैं किसी और फसल के बारे में कुछ अच्छे सुझाव हमसे पाना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए हुए पते पर हमें लिखकर भेज सकते हैं।
हमारा पता है 302 A Poseidon tower off Yari road, Versova, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 छः एक। हमारा ईमेल आईडी है B K K at green T V India dot com. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर हैं शून्य एक दो शून्य चार नौ आठ शून्य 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 और चार नौ आठ शून्य शून्य एक एक। अपने टीवी पर Green TV देखने के लिए अपने केबल ऑपरेटर या डीटीएच ऑपरेटर को तुरंत कॉल करें और हमें लिख भेजें info at green T V India dot com पर। एसएमएस या व्हाट्सएप करें नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ पर।
फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्ते।